हेलो दोस्तों स्वागत आपका SPG चैनलल में तो दोस्तों आज में डिस्क्रेस करें हम जीबाजी उनिवर्चेटी के BA, B.com, BSC जी हैं दोस्तों अगर आपनी जीबाजी उनिवर्चेटी के थड़ी एर में एड्मिसल लिया है तो आपके थड़ी एर के एकजम पॉर्म एप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं तो तरह से हमको पॉर्म बनना है और कब तक आप पॉर्म बरपाएंगे कितनी पीस रहने वाली ह सब कुछ हम इस वीडियो के मादम से देखने वाले हैं तो दूस्तों वीडियो को पूरा देखना है तब ही आपको समझ में आप आएगा तो दूस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जीबाजी उनिवर्चिटी के दौरे यह नोटिपिकेशन जारी किया गया था उननीस म गले में वे रखकी गई है cius मार्च है कितनी रखक है दोस्तों ते 20 मार्च तक आपको अपना परिच्चा पौम है को इस साथ हैं सारी आप कुछ माच करने है अगर आप तीश माच तक महीं कर पाएंग laundry तो आप परिच्चा में बैठने नहीं दिया जाएक और आप परिच अब दोस्तों PEECE के बारे में डिसकस कर ले रहे हैं तो हमारी जो PEECE रहने वाली है आप ये जान लिजे है कि हमारी 30 मार्च LARGER रहने वाली है परिचा पॉम बनने की, अब दोस्तो एक notification और जारी किया गया था, 19 मार्च को एक notification आया है, regular के लिए BA, BC, BSC, BSC, Home Science, 3rd year, 3rd year के दोस्तो regular student, नियम में तयानी की regular student के लिए notification आया है, BA, BC की जो large rate रहने वाली, सबसे पहले हम large rate रहें, देख लेती हैं, same रहने वाली है, 30 परिचा पॉम बनना, परिचा पॉम बनने के बाद जिस कॉली में अपने अपने अडिमेंशन लिया है, इस कॉली में अपने पॉम को सम्मिट करना है, नहीं की जमा करना है, BA, BC, BSC, BSC, Home Science, 2,25 रुपे, पीस रुपे, पीस रहने बाली है, अच्छे समझ में आ गया होगा, तो आज ही वीडियो अप्लोट करते जागा वीडियो को बेट करें और आप मुझे जानता है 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 जा